Hello Friends, आज हम आपको 20 अगर्स 2023 को होने वाले इंडिया और आइरलेंड के बीच के मैच के बारे में बताने वाले हैं इस पोस्ट में हम आपको बताएंगे कि आप बल्लेवाजी के लिए किस खिलाडी को और गेंदवाजी में किसे चुन सकते हैं साथ ही जानेंगे कि आप अपने टीम में कप्तान और ओप कप्तान किस खिलाडी को बना सकते हैं हम आपको अपनी तरफ से एक बेश टीम देंगे आप चाहे तो इसमें अपनी तरफ से चेंज भी कर सकते हैं दोनों टीम के बीच खेले गए पहले मुकाबले में सांदार परदर्शन करते हुए ज्यादा पॉइंट दिलाएं इस पीच पर तेज गेंदवाजों को अधिक मदद मिल रही है ऐसे में आज के मैच में भी तेज गेंदवाज एक बर फिर से टीम में अधिक पॉइंट दे सकते हैं तो चलिए जानते हैं आज के मैच के लिए आप किन-किन खिलाडियों को चुन कर एक बेश टीम बना सकते हैं डबलिन की दविलेज एस्टेडियम की पीच पर तेज गेंदवाजों को अधिक मदद हो रही है इस पीच पर नई गेंदवाज बल्लेवाजों को बच कर रहना होगा अगर बल्लेवाजों कोई इस विकेट पर रन बनाना है तो उन्हें इस विकेट पर कुछ समय बिताना होगा उसके बाद जैसे गेंद पुरानी हो जाएगी तब बल्लेवाज खुल कर सौट्स खेल सकते हैं इंडिया वर्सेस आईरलेंड के बीच खेले जाने वाले टी ट्वेंटी मैच में आप विकेट कीपर के लिए संजु सेंसन को अपने टीम में चुन सकते हैं बेस्ट में बात की जाए तो बेस्ट में में आप यससीव जैसवाल, रीतुराज गयकवाड, तिलक वर्मा, एंडियू बालबिर्णी, हैरी टेक्टर को अपने टीम में रक सकते हैं बात की जाए ओल्राउंडर के लिए आप कुर्टिस केफर को चुन सकते हैं अब बात की जाए गेंदवाजी की तो गेंदवाजी के लिए आप कप्तान जस्पृत बुम्रा, प्रसिद कृष्णा, रवी विश्णोई, वैरी मेकार्थी और क्रेग यंग को चुन सकते हैं दोस्तों और सबसे इंपोर्टेंट कैप्टन और भोईस कैप्टन, कैप्टन और भोईस कैप्टन को अच्छा चुनना होगा अगर आप कैप्टन के लिए चुनना चाहते हैं तो कैप्टन में आप रितुराज गेकवाड या तीलक वर्मा को ले सकते हैं और वेस कैप्टन में अगर चाहिए तो जस्पृत बुम्रा या कर्टिस कैफर कुल ले सकते हैं अगर देखा जाए तो कैप्टन में रितुराज गैकवाड उप कप्तान जस्पृत बुम्रा बिकेट कीपर संजु सेम्सन बल्लेवाज रितुराज गैकवाड तीलक वर्मा रिंकु सिंग एंड्री बालविर्नी हैरी टेक्टर और और ओल्राउंडर के लिए कर्टिस कैफर हैं गैंदवाजी में जस्पृत बुम्रा रवी विष्णोई प्रसिद क्रिष्णा वैरी मेकार थी दोस्तों यह सिर्फ एक प्रेडिक्शन है अगर पिछले मैचों को मुकावले पिछले मैचों को देखा जाए तो इन प्लेयर्स को आप ले सकते हैं और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले लाइक करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं